क्या हम स्नैक एप्लीकेशन पर किसी यूज़र के प्राइवेट अकाउंट में वीडियोस को देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं या फिर नहीं? तो आज इसी टॉपिक के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार नया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को भी साथ में छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का ये हमारा वीडियो। तो दोस्तों जब हम स्नैक एप्लीकेशन पर किसी की वीडियोस को देखते हैं, लाइक करते हैं और उसी समय हम उस वीडियो के द्वारा उस प्रोफाइल पर विजिट करते हैं तो वहां पर हमें वो अकाउंट है जो प्राइवेट नज़र आता है, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं। तो उस कंडीशन में हम ये चाहते हैं कि हम उस प्रोफाइल की सभी वीडियोस को देख पाएँ या फिर डाउनलोड कर पाएँ, लेकिन प्राइवेट अकाउंट होने की वजह से हम ऐसा नहीं कर पाते हैं। यहाँ पर आप सभी को बता देना चाहता हूँ, स्नैक वीडियो पर प्राइवेसी से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शन हमें दिए गए हैं जिसे यूज़ करके हमें जो अपने अकाउंट को प्राइवेट कर लेते हैं, जिससे ये होता है कोई भी अजनबी या फिर अननोन जिस अकाउंट को फॉलो नहीं कर रहा होता है वो व्यक्ति उस अकाउंट का कोई भी कंटेंट है जो नहीं देख सकता। तो जिसके बाद बहुत सारे लोग गूगल पे जाकर सर्च कर लेते हैं स्नैक एप्लीकेशन पर प्राइवेट अकाउंट की वीडियोस कैसे देखें, और वहां पर आप सभी को बहुत सारी वेबसाइट मिल जाती हैं जहां पर हमें है जो उस यूज़र की आईडी को सर्च करना होता है, जिसके बाद आप सभी को वहां पर है जो कुछ भी नहीं मिलता है। तो जिससे आप सभी का बहुत ही ज़्यादा टाइम भी वेस्ट होता है और आप सभी को प्राइवेट अकाउंट की वीडियोस भी नज़र नहीं आती हैं। तो अभी बात आती है कि प्राइवेट अकाउंट को देखा जा सकता है या फिर नहीं। तो यहाँ पर आप सभी को बिल्कुल सही तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे आप सभी किसी स्नैक एप्लीकेशन पर प्राइवेट अकाउंट की वीडियोस को भी देख सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सभी ने क्या करना है, जिस प्राइवेट अकाउंट की आप वीडियोस देखना चाहते हैं या फिर डाउनलोड करना चाहते हैं, आपने सिंपल उन्हें फॉलो की रिक्वेस्ट है जो भेज देनी है, जिसके बाद आप सभी की फॉलो रिक्वेस्ट उस यूज़र के पास चले जाएगी। जब तक वो यूज़र आपकी फॉलो रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट नहीं करता है तब तक आप उस अकाउंट की वीडियोस या फिर वीडियो को डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो आप सभी ने यहाँ पर वेट करनी है जब तक आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट नहीं किया जाता। रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो जाने के बाद आप सभी उस अकाउंट की वीडियोस भी देख सकते हैं, वीडियोस को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों बस यही प्रोसेस है जिसे यूज़ करके आप स्नैक एप्लीकेशन पर किसी भी प्राइवेट अकाउंट के कंटेंट को देख सकते हैं या फिर डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा आप सभी को पता चल गया होगा। दोस्तों वीडियो हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक करें और आगे की आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए।